हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है 16 नवंबर और 16 नवंबर को आपका delhi police constable का तीनों ही शिफ्टों का पेपर समाप्त हो चुका है। तीसरे शिफ्ट के पेपर में जो क्वेश्चन पूछे गए थे रियल क्वेश्चन, वो सारे डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। और जितने भी दोस्त वीडियो को देख रहे हो सारे के सारे जने सबसे पहले लाइक करेंगे वीडियो को। जितने भी प्यारे दोस्त वीडियो देख रहे हैं सारे के सारे लाइक बटन को दबा दें और वीडियो को जितना हो सके सभी दोस्तों तक पहुँचाने के लिए शेयर जरूर कीजिएगा इस वीडियो को। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो फटाफट से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लेने से आपको delhi police का हर शिफ्ट का एनालिसिस सबसे पहले देखने को मिलेगा। इसलिए फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की घंटी को ऑन कर लेना। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि यमुना नदी यमुनोत्री से निकलती है, यमुनोत्री जो है वो किस राज्य में स्थित है? देखिए यमुना नदी यमुनोत्री से निकलती है। आपसे पूछा था कि यमुनोत्री जो है वो किस राज्य में है, तो उत्तराखंड आपके ऑप्शन में दिया था, जो कि इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो उत्तराखंड अगर आप करके आए हो तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आया था कि इम्परफेक्ट किसकी आत्मकथा है? इम्परफेक्ट जो है ये संजय मांजरेकर जो क्रिकेटर हैं, भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं और वर्तमान में आप इन्हें कमेंट्री में देखते हैं, तो ये जो है इम्परफेक्ट ये इनकी ऑटोबायोग्राफी है। तो संजय मांजरेकर ऑप्शन में गिवन था, आपको करेक्ट करके आना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रार्थना समाज की जो स्थापना है वो किसने की थी? तो दोस्तों ऑप्शन में था आत्माराम पांडुरंग, जो कि बिल्कुल राइट आंसर भी है। प्रार्थना समाज को फॉर्मेशन किया था आत्माराम पांडुरंग ने, तो आत्माराम पांडुरंग आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था अनुच्छेद तिरालीस बी का संबंध किससे है? तो देखिए जो आर्टिकल 43 का बी है ना, वो सहकारी समितियों के प्रचार से संबंधित है। तो ऑप्शन में दिया था सहकारी समितियों के प्रचार, जो कि आपको करेक्ट करना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि संविधान का अनुच्छेद इक्यावन जो है वो किससे संबंधित है? तो ये आपका अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित है। ऑप्शन में एग्जैक्ट यही दिया था और आपको करेक्ट करना था। अगला क्वेश्चन आया था कि मंत्री परिषद का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया? जो मंत्री परिषद का गठन हुआ था ये संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर आर्टिकल 74 में के तहत जो है ये मंत्री परिषद का गठन हुआ था। तो आर्टिकल 74 आपके ऑप्शन में मेंशन था, वो आपको करेक्ट करना था। अगला क्वेश्चन आया था यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस नृत्य से है? यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम दोनों शास्त्रीय नृत्यों से है। अब ऑप्शन में अगर ये दोनों थे तो आपको एक तीसरा ऑप्शन दिया होगा, या फिर इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन में था तो वो आपको करेक्ट करना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन के बारे में बताया गया है? तो ये बताया गया है अनुच्छेद 368 में। संविधान में जो संशोधन होता है वो वर्णित है आर्टिकल 368 में, तो अनुच्छेद 368 ऑप्शन में दिया था, आपको करेक्ट करना था।
वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले जितने भी दोस्त वीडियो को देख रहे हैं और आपने अभी भी लाइक नहीं किया है तो सभी से रिक्वेस्ट करूंगा सारे के सारे जने एक बार लाइक बटन को दबाएं और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। जितना आप शेयर करोगे उतनी ये वीडियो आपके दोस्त तक पहुंचेगी। तो सभी के सभी एक बार वीडियो को शेयर कर लेंगे। और चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं कर रखा है आपने अभी तक तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी ऑन कर लीजिए, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है पर इससे हमारी बहुत हेल्प होती है। तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिएगा। अगला क्वेश्चन आया था कि प्लेइंग इट माई वे ये जो पुस्तक है वो किसकी आत्मकथा है? तो ये सचिन तेंदुलकर की है। तो सचिन तेंदुलकर इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था डोल जात्रा जो उत्सव है वो किस राज्य में मनाया जाता है, ये क्वेश्चन आया था। तो देखिए जो डोल जात्रा उत्सव है ना ये पश्चिम बंगाल में सेलिब्रेट होता है। तो पश्चिम बंगाल आपको करेक्ट करना था, ऑप्शन में मेंशन था पश्चिम बंगाल, वही आपका राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि शिशुपाल वध के जो लेखक हैं वो कौन थे? शिशुपाल वध के जो लेखक थे वो महाकवि माघ थे। तो महाकवि माघ इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया कि अन्नपूर्णा योजना की जो शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? योजनाओं से भी हर शिफ्ट में क्वेश्चन बना है। तो देखिए अन्नपूर्णा जो योजना है ना ये एक अप्रैल सन 2000 से शुरू की गई थी और यही एग्जैक्ट आपको डेट ऑप्शन में दिया भी था, तो ये आपको करेक्ट करना था। अगला क्वेश्चन आया था छियासीवां संविधान संशोधन के समय जो है वो किसकी सरकार थी? तो इस समय सेंटर में बीजेपी की सरकार थी और जो प्रधानमंत्री थे भारत के वो थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, ठीक है। तो यहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी बीजेपी की। अगला क्वेश्चन आया था कि इनमें से किसने चांदी के सिक्के चलवाए थे? तो ऑप्शन में शेर शाह सूरी दिया गया था जो कि आपको करेक्ट करना था। बिल्कुल सही आंसर होगा शेर शाह सूरी। शेर शाह सूरी के द्वारा चांदी के सिक्के चलवाए गए थे। अगला क्वेश्चन आया था कि शतरंज के खेल में जो सफ़ेद हाथी है वो कितने होते हैं? अब ये क्वेश्चन भी सबने सही किया होगा, रिपीटेड है, प्रीवियस ईयर में बहुत बार पूछा गया है। तो दो इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर था। शतरंज के खेल में सफ़ेद हाथियों की जो संख्या होती है वो दो होती है। अगला क्वेश्चन आया था कि भारतीय वॉली वॉलीबॉल संघ की स्थापना जो है वो किस वर्ष में हुई थी? भारतीय वॉलीबॉल संघ की जो स्थापना हुआ था वो 1951 वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। एग्जैक्ट यही आपको सन दिया गया था ऑप्शन में और ये आपको करेक्ट करके आना था। अगला क्वेश्चन आया था हिंदू कैलेंडर के अनुसार जो रामनवमी है वो किस महीने में मनाया जाता है? हिंदू कैलेंडर के अनुसार बताना था। तो हिंदू कैलेंडर के अनुसार जो रामनवमी है ये चैत्र महीने में मनाया जाता है। ऑप्शन में दिया था चैत्र, आपको राइट करना था चैत्र महीना। अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि सुनैना हजारीलाल का जो संबंध है वो किस नृत्य से है? तो देखिए लगातार ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपसे। सुनैना हजारीलाल का जो संबंध है वो कथक से है, तो कथक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि ब्रह्म समाज की स्थापना, इससे पीछे मैंने आपको प्रार्थना समाज बताया था, तो जिनका भी तीसरे शिफ्ट में एग्जाम हुआ है एक बार कन्फर्म करके बताइएगा ब्रह्म समाज और स्थापना समाज दोनों में से कौन सा वाला समाज आपसे पूछा गया था। अगर दोनों पूछे गए थे तो वो भी वो भी एक बार बता दीजिएगा।
अगर ब्रह्म समाज पूछा होगा तो राजा राम मोहन रॉय ने आत्मीय सभा 1815 से 1819 में इसकी स्थापना की थी और 1828 में उन्होंने ब्रह्म सभा की भी स्थापना की थी, ठीक है, जिसे बाद में ब्रह्म समाज के नाम से पुकारा गया। तो यहाँ पे राजा राम मोहन रॉय करेक्ट आंसर होगा। कब की थी? 1828 में। और अगर आने वाले शिफ्ट में पूछ ले कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी, तब भी आपका आंसर होगा राजा राम मोहन रॉय ने। कब की थी? 1815 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारतीय संविधान का जो आर्टिकल 39 ए है, आर्टिकल 39 ए समान न्याय और निःशुल्क विधायी सहायता, ये जो है वो किससे संबंधित है? तो आपको बता दूं भारतीय संविधान का अनुच्छेद उनतालीस ए समान न्याय और निःशुल्क कानूनी सहायता राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ऑप्शन में राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत दिया होगा तो आपका ये आंसर बिल्कुल सही है। बाकी आप बताना एग्जैक्ट विकल्प क्या क्या थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो ये चुना गया था सुभाष चंद्र बोस जी को। 1938 में हरिपुरा अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस जी ने सुभाष चंद्र बोस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। तो सुभाष चंद्र बोस इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आया था गौतम बुद्ध किस महाजनपद के राजकुमार थे? गौतम बुद्ध की बात करें तो ये वजी महाजनपद के राजकुमार थे। ऑप्शन में एग्जैक्ट वजी दिया था जो कि करेक्ट करना था। वजी महाजनपद महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध दोनों से संबंधित था। ये वाला भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन आया था आईपीएल की शुरुआत कब हुई थी? तो आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग की जो शुरुआत है इसका फर्स्ट सीजन खेला गया था 18 अप्रैल 2008 को ये शुरू हुई थी, शुक्रवार को ये शुरू हुई थी। इसका पहला मैच चिन्नास्वामी स्टेडियम में कोलकाता नाइट राइडर्स और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच में खेला गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया कि सबसे ज़्यादा कबड्डी वर्ल्ड कप किस देश ने जीता है? तो पाकिस्तान बिल्कुल राइट आंसर हो जाता। तो ये थे सारे आज के आपके तीसरे शिफ्ट के क्वेश्चन। जिनको और क्वेश्चन याद है कमेंट कर लेंगे एक बार। सभी क्वेश्चन को पीडीएफ में ऐड कर दिया जाएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलता है। और जिनका भी कल एग्जाम है सभी को बेस्ट ऑफ लक। और कल मिलूंगा आपसे एनालिसिस के साथ। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को एंड करने से पहले सारे के सारे जने एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाएंगे।